नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का। आज के वीडियो में हम जानेंगे DSC digital signature certificate, digital हस्ताक्षर प्रमाण पत्र क्या होता है। साथ ही हम जानेंगे digital signature certificate के उपयोग, यूजेस क्या क्या है, साथ ही साथ प्रकार, टाइप्स, जारीकर्ता, Issuing authority कौन जारी करता है, बनवाने की प्रक्रिया क्या है, manufacturing process, वैधता, इसकी Valadity कितनी होती है, इन सभी के बारे में विस्तार से जानते हैं। उपयोग तो यूजेज इसका सबसे पहले उपयोग होता है आईटीआर फाइलिंग में, जीएसटी फाइलिंग में, पासपोर्ट बनवाने में, ऑनलाइन टेंडरिंग में और इंटरनेट आधारित लेन देन करने में बहुतायत के रूप में इसका DSC digital signature certificate का उपयोग किया जाता है। प्रकार, टाइप्स, तो DSC जो होता है मुख्य रूप से तीन प्रकार के, तीन टाइप्स के होते हैं, क्लास वन, क्लास टू और क्लास थ्री। क्लास वन में जो डॉक्यूमेंट होते हैं उसकी पुष्टि कस्टमर द्वारा जो प्रदान किया गया डेटाबेस है उसकी हो रही कि नहीं, इसकी पुष्टि किया जाता है। यह लोवेस्ट लेवल का होता है। और मोबाइल और ईमेल जो उपभोक्ता द्वारा प्रदान किया जा रहा है उसकी वेरीफाई, उसका वेरीफाई किया जाता है। साथ ही साथ गवर्नमेंट सर्विस में इसका कोई उपयोग नहीं किया जाता। क्लास टू, क्लास टू प्रकार के में इंडिविजुअल किसी व्यक्ति विशेष के द्वारा उपयोग किया जाता है और गवर्नमेंट सर्विस में इसका उपयोग होता है। साथ ही साथ आईटीआर और जीएसटी जो भरा जाता है उसमें इसका उपयोग किया जाता है। इसमें भी इंडिविजुअल की आइडेंटिटी की पहचान के लिए मोबाइल और ईमेल आईडी का वेरीफाई किया जाता है। Class three, class three types में ऑर्गेनाइजेशन के लिए यह उपयोग किया जाता है। E tendering, e bidding, e auction, इसमें सबसे ज़्यादा उसका उपयोग होता है और यह जो है सबसे ज़्यादा क्या है, सिक्योर है, सुरक्षित होता है। क्लास थ्री टाइप के DSC के वेरिफिकेशन के लिए कस्टमर या व्यक्ति इंडिविजुअल को स्वयं अथॉरिटी के सामने फिजिकल रूप से उपस्थित होना होगा। जारीकर्ता, Issuing authority कौन होते हैं? तो गवर्नमेंट की ओर से लाइसेंस प्राप्त अथॉरिटी या सीए जो होते हैं वे इसे जारी करते हैं। साथ ही साथ अधिक जानकारी के लिए आप W W dot M C A dot G O V dot in का Website है, यहाँ पे आप DSC बनवाने से संबंधित जितनी भी महत्वपूर्ण जानकारियाँ हैं उसे आप प्राप्त कर सकते हैं। इस Website का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। बनवाने की प्रक्रिया, manufacturing process, online ऑफलाइन दोनों माध्यम से आप इसे बनवा सकते हैं। क्लास वन के लिए ऑनलाइन जब अप्लाई करते हैं तो आपका ईमेल आईडी और जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वह वेरीफाई होता है, जबकि क्लास थ्री के लिए व्यक्ति विशेष को क्या होता है, फिजिकल रूप से वहाँ उपस्थित होना पड़ता है।
सबसे ज़्यादा DSC क्लास टू टाइप्स के बनवाए जाते हैं। अब क्लास टू की प्रक्रिया में मुख्य रूप से जो इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स होते हैं वे है पैन और आधार कार्ड। तो पैन जो है आईडी प्रूफ के लिए और आधार जो है एड्रेस प्रूफ के लिए उपयोग किया जाता है। साथ ही साथ वीडियो प्लस टेली वेरिफिकेशन किया जाता है, जिसमें आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी में एक लिंक आता है। उस लिंक को जब आप टच करते हैं उसमें थर्टी सेकेंड का एक वीडियो बनाना होता है, जिसमें आप अपना नाम, एड्रेस और बाकी संबंधित जानकारियाँ देना होता है। साथ ही साथ टेली वेरिफिकेशन के लिए जो ईमेल आईडी में लिंक आता है उसमें से जो मैसेज होता है उसे आपको संबंधित अथॉरिटी या व्यक्ति को फॉरवर्ड करना होता है। वैधता या Valadity आपको जब ऑनलाइन या ऑफलाइन अप्लाई करते हैं उस समय ही आप अपना डिसाइड कर सकते हैं कि इसे एक साल, दो साल या तीन साल के लिए बनवाना है। साथ ही साथ रिन्यू का ऑप्शन भी इसमें रहता है। वर्तमान में सभी शासकीय कार्यालयों में पीएफएमएस से भुगतान किया जाता है। तो पीएफएमएस भुगतान के लिए DSC digital signature certificate बनवाने की क्या प्रक्रिया है उसे जानते हैं। इसमें आप देख पा रहे हैं कि पीएफएमएस अंतर्गत भुगतान हेतु संयुक्त हस्ताक्षरकर्ता का DSC इंक्रिप्टेड साइन ओनली। तो इंक्रिप्टेड क्या होता है, यहाँ पे इंक्रिप्टेड डेटा को डिक्रिप्ट करने के लिए रिसीवर द्वारा कोई निजी कुंजी या पिन का उपयोग किया जाता है, या कोई अन्य व्यक्ति आसानी से नहीं खोल सकता, इसीलिए इंक्रिप्टेड जो साइन हो ऐसा बनवाने का निर्देश हुआ है। तैयार करने संबंधी निर्देश राज्य परियोजना कार्यालय रायपुर द्वारा जारी किया गया है, जिसके तहत पीएफएमएस अंतर्गत भुगतान हेतु समस्त एजेंसियों, चाहे प्राथमिक, माध्यमिक, हाई स्कूल, हायर सेकेंडरी, संकुल केंद्र को DSC ऑब्लिक ईपीए का उपयोग भविष्य में अनिवार्य होगा। इसलिए तदनुसार अधिकृत संयुक्त हस्ताक्षरकर्ता का DSC इंक्रिप्टेड साइंड ओनली तैयार किया जाना है। तो DSC जो है तैयार करने के लिए रायपुर के चार्टर्ड अकाउंटेंट के सदस्य विकास खंड स्तर में उपस्थित होकर पीएफएमएस पोर्टल में DSC एक्टिव करेंगे। अर्थात राज्य कार्यालय की ओर से जो संबंधित सीए रहेंगे वे सभी विद्यालयों में DSC को एक्टिवेट करेंगे। इसके लिए अलग से राज्य कार्यालय की ओर से निर्देश भविष्य में जारी होंगे। एक संस्था के लिए दो, एक मेकर एवं दूसरा चेकर के लिए जो DSC है वह तैयार किया जाएगा, इसलिए दोनों हस्ताक्षरकर्ता निर्धारित तिथि में उपस्थित होना अनिवार्य होगा। दूसरा बिंदु है, एक DSC जो है इंक्रिप्टेड साइन ओनली वाला तैयार करने के लिए निर्धारित शुल्क बारह सौ पचास रुपया प्लस अट्ठारह प्रतिशत जी एस टी के साथ चौदह सौ पचहत्तर रुपया है। इस प्रकार एक संस्था को दो DSC के लिए चौदह सौ पचहत्तर गुणी दो अर्थात उनतीस सौ पचास रुपये का भुगतान साला अनुदान या आकस्मिक व्यय से किया जाना होगा। तीसरा बिंदु है, DSC जो है इंक्रिप्टेड साइन ओनली तैयार करने के लिए संस्थाओं को निम्नांकित जानकारी के साथ संबंधित डेट में उपस्थित होना अनिवार्य होगा। तो हस्ताक्षरकर्ता का आधार कार्ड, हस्ताक्षरकर्ता का पैन कार्ड और हस्ताक्षरकर्ता का मोबाइल नंबर, जिस नंबर को रजिस्टर्ड करना है उसे साथ में रखना होगा। साथ ही हस्ताक्षरकर्ता को ईमेल आईडी सहित उपस्थित होना होगा, जिस पर संबंधित लिंक और पिन आएगा। तो इस तरीके से हम अपना DSC बनवा सकते हैं।
आगामी दिनों में राज्य कार्यालय की ओर से निर्देश जब आएगा तो उससे संबंधित वीडियो और अन्य महत्वपूर्ण शिक्षा विभाग से जुड़े हुए वीडियो और एजुकेशनल वीडियो के लिए आप सभी हमारे साथ जुड़े रहिए। और वीडियो अच्छा लगा हो तो Like, share और subscribe करिए। तो आज के वीडियो में इतना ही। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you. जय हिंद, जय भारत।